कैसे हो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे अरबी के छोटे छोटे वर्ड और छोटे छोटे शब्द। वीडियो को शुरू करता हूं। सबसे पहले हिंदी में एयरपोर्ट, एयरपोर्ट को अरबी में कहा जाता है मतार। एयरपोर्ट, एयरपोर्ट को अरबी में कहा जाता है मतार। वीजा, वीजा को अरबी में कहा जाता है तासीरा। वीजा, वीजा को अरबी में कहा जाता है तासीरा। टिकट, टिकट को अरबी में कहा जाता है तजकरा। टिकट, टिकट को अरबी में कहा जाता है तजकरा। प्लेन, प्लेन को अरबी में कहा जाता है तैयारा। प्लेन, प्लेन को अरबी में कहा जाता है तैयारा। पानी वाला जहाज, पानी वाला जहाज को अरबी में कहा जाता है सफीना। पानी वाला जहाज को अरबी में कहा जाता है सफीना। बैग, बैग को अरबी में कहा जाता है संता। बैग, बैग को अरबी में कहा जाता है संता। छुट्टी, छुट्टी को अरबी में कहा जाता है इजाजा। छुट्टी, छुट्टी को अरबी में कहा जाता है इजाजा। जुर्माना, जुर्माना को अरबी में कहा जाता है गरामा और मुखालफा, यानी कि जुर्माना को आप अरबी में गरामा कह सकते हैं और मुखालफा भी कह सकते हैं। पेट्रोल पंप, पेट्रोल पंप को अरबी में कहा जाता है महत्ता। पेट्रोल पंप को अरबी में कहा जाता है महत्ता। पेट्रोल, पेट्रोल को अरबी में कहा जाता है बेंजीन। पेट्रोल को अरबी में कहा जाता है बेंजीन। होटल, होटल को अरबी में कहा जाता है मताम। होटल, होटल को अरबी में कहा जाता है मताम। फैलाना, कोई चीज अगर आपको फैलाना है तो फैलाना को अरबी में कहा जाता है गुमास। फैलाना को अरबी में कहा जाता है गुमास। रेंट, भाड़ा, कोई चीज अगर आप रेंट से लेते हैं, भाड़े से लेते हैं, उसको अरबी में कहा जाता है इजार। रेंट, भाड़ा को अरबी में कहा जाता है इजार। बोर्ड, कोई भी बोर्ड होता है, दुकान पर बोर्ड लगा होता है या रास्ते में हम चलते हैं बोर्ड हमें दिखाई देता है ना, तो बोर्ड को अरबी में कहा जाता है लोहा। बोर्ड को अरबी में कहा जाता है लोहा। छोटा, छोटा को अरबी में कहा जाता है सगीर। छोटा को अरबी में कहा जाता है सगीर। बड़ा, बड़ा को अरबी में कहा जाता है कबीर। बड़ा, बड़ा को अरबी में कहा जाता है कबीर। मीडियम, मीडियम को अरबी में कहा जाता है वसत। मीडियम को अरबी में कहा जाता है वसत। दही, दही को अरबी में कहा जाता है जबादी। दही, दही को अरबी में कहा जाता है जबादी। पीस, पीस को अरबी में कहा जाता है हब्बा। पीस को अरबी में कहा जाता है हब्बा। जैसे कि अगर आपको कहना है एक पीस, अगर आपको एक पीस कहना है तो आप अरबी में कहेंगे वाहिद हब्बा। एक मतलब वाहिद, पीस मतलब हब्बा, एक पीस वाहिद हब्बा। अगर आपको कहना है मुझे दो पीस चाहिए, आप अरबी में कहेंगे अबगा अना इथनेन हब्बा। अबगा अना इथनेन हब्बा, मुझे दो पीस चाहिए। अबगा अना इथनेन हब्बा, मुझे का मतलब अना, दो का मतलब इथनेन, पीस का मतलब हब्बा, चाहिए का मतलब अबगा, मुझे दो पीस चाहिए। अबगा अना इथनेन हब्बा, तीन पीस चाहिए। अगर आपको कहना है तीन पीस चाहिए, आप अरबी में कहेंगे अबगा तलाता हब्बा। अबगा तलाता हब्बा, तीन का मतलब होता है तलाता, पीस का मतलब हब्बा, चाहिए का मतलब अबगा, तीन पीस चाहिए, अबगा तलाता हब्बा। छाछ मट्ठा, छाछ मट्ठा को अरबी में कहा जाता है लेबन। छाछ मट्ठा को अरबी में कहा जाता है लेबन। मुर्गी चिकन, मुर्गी चिकन को अरबी में कहा जाता है दिजाज। मुर्गी चिकन को अरबी में कहा जाता है दिजाज। गोश्त, गोश्त को अरबी में कहा जाता है लहम। गोश्त को अरबी में कहा जाता है लहम। मछली, मछली को अरबी में कहा जाता है समक। मछली, मछली को अरबी में कहा जाता है समक। सामान, सामान को अरबी में कहा जाता है अगराद। सामान को अरबी में कहा जाता है अगराद। मिट्टी, मिट्टी को अरबी में कहा जाता है तुराब। मिट्टी, मिट्टी को अरबी में कहा जाता है तुराब। गंदा, गंदा को अरबी में कहा जाता है वसक। गंदा, गंदा को अरबी में कहा जाता है वसक। रेत बालू, रेत बालू को अरबी में कहा जाता है रमल। रेत बालू को अरबी में कहा जाता है रमल। धूल, धूल को अरबी में कहा जाता है गुब्बार। जो धूल उड़ता है उसे अरबी में कहा जाता है गुब्बार। कचरा, कचरा को अरबी में कहा जाता है जुबाला। कचरा को अरबी में कहा जाता है जुबाला। झाड़ू, झाड़ू को अरबी में कहा जाता है मकनसा। झाड़ू को अरबी में कहा जाता है मकनसा। साफ करना, साफ करना को अरबी में कहा जाता है तंजीफ। साफ करना को अरबी में कहा जाता है तंजीफ।
फूल, फूल को अरबी में कहा जाता है वर्द। फूल को अरबी में कहा जाता है वर्द। पेड़, पेड़ को अरबी में कहा जाता है सजर। पेड़ को अरबी में कहा जाता है सजर। घास, घास को अरबी में कहा जाता है उसब। घास को अरबी में कहा जाता है उसब। धोना, धोना को अरबी में कहा जाता है गस्सिल। धोना को अरबी में कहा जाता है घस्सिल। जैसे कि अगर आपको कहना है मैं कपड़ा धो रहा हूँ, आप अरबी में कहेंगे अना गस्सिल मलाविस। अना गस्सिल मलाविस, मैं कपड़ा धो रहा हूँ। अना गस्सिल मलाविस। मैं का मतलब अना, कपड़ा का मतलब मलाविस, धो रहा हूँ का मतलब गस्सिल, मैं कपड़ा धो रहा हूँ। अना गस्सिल मलाविस। गांव, गांव को अरबी में कहा जाता है गरिया। गांव, गांव को अरबी में कहा जाता है गरिया। शहर, शहर को अरबी में कहा जाता है मदीना। शहर, शहर को अरबी में कहा जाता है मदीना। क्षेत्र एरिया, क्षेत्र एरिया को अरबी में कहा जाता है मंतका। क्षेत्र एरिया को अरबी में कहा जाता है मंतका। देश कंट्री, देश कंट्री को अरबी में कहा जाता है दौला। देश कंट्री को अरबी में कहा जाता है दौला। गली, गली को अरबी में कहा जाता है सारा। गली को अरबी में कहा जाता है सारा। दुनिया, दुनिया को अरबी में कहा जाता है आलम। दुनिया को अरबी में कहा जाता है आलम। खोजना ढूंढना, खोजना ढूंढना को अरबी में कहा जाता है दौवर। खोजना ढूंढना को अरबी में कहा जाता है दौवर। सब्जी, सब्जी को अरबी में कहा जाता है खुदार। सब्जी, सब्जी को अरबी में कहा जाता है खुदार। लकड़ी, लकड़ी को अरबी में कहा जाता है खसब। लकड़ी, लकड़ी को अरबी में कहा जाता है खसब। भूलना, भूलना को अरबी में कहा जाता है नसीत और हिंसा। यानी कि भूलना को आप अरबी में नसीत कह सकते हैं और हिंसा भी कह सकते हैं। बदबू, बदबू को अरबी में कहा जाता है रेहा। बदबू, बदबू को अरबी में कहा जाता है रेहा। नहाना, नहाना को अरबी में कहा जाता है सब्बा। नहाना, नहाना को अरबी में कहा जाता है सब्बा। तो दोस्तों ये था आज का अरबी का शब्द। अगर आप इसे ध्यान से सुनेंगे और इसे याद करेंगे, आप अरबी मिलाकर आसानी से बोल सकते हैं।